सुन नहरी गोटे में, रुपहरी गोटे में, सच रही अरहां, सच रही रे, सच रही मेरी अम्द मया, सुन नहरी गोटे में सच रही मेरी अम्द मया, सुन नहरी गोटे में तुन नहरी गोटे मेरू पहरी गोटे में सच रही मेरी कोटे मेरू पहरी कोटे मेर कोटे में ओ मैया तेरे चुनेरी की जजब है पात अंदा जैसा मख्या में जिसे अचे हात दीजे वंटी दमादिया रूप बाच रूप बाच चाहरे कर सेवों मेर घर ये सन्या फूजर मासु सन्वों पर आई सन्या बनकर उनके घर आई ये सुष्क आई कलम ले खते राजो मिशाल गंधारा कराओ सब को जंगुलाओ आँ खाराओ लोग बात बस जरी धरंग जी पीचारों रूब गए, आतिकक्या स्थाध्यामिन इनर यॆश्यी नृज़ी नानि हम इसे भी रुच्पोलल साध्या अंरुबedu वो सोचने लगे मैं निर्धन इतने बड़े भंडारे कायों जिन कैसे कर सकता हूँ सहसा उनके मन में विचार आया कि वो कन्या कोई साधारों कन्या नहीं थी कोई महान शक्ति थी और जब उसने इस महान कार्य का हुखम दिया है तो उसका प्रबंद्धि महीं करेगी यहां सोचकर निमन्परण देने निकल पड़े गाओं गाओं खुंदेशा दिया रास्ते में दो एक नाथ जी मिल गए प्रबंद्धि में शक्ति थी आया ये लोखो लाया श्री धर घबड़ाए उस समझ रपाए फिर अन्या आए उन्हें धीर बंगाए वो देशी शक्ति श्री धर से बोली तो मत घबड़ाओ अब आहर आओ सब अधिखी अपने तुटिया में लाओ श्री धर जी बोले तुटिया में चलकर तुटिया में चलकर तुटिया में तेरी बैस होंगे कैसे वो देशी धर तो चलो तो अंदर अधिखी पान की किल्था तुटि बोढ़ दो मुझे पर तुटिया में चलो तुटिया में चलो अंदर क्यों समझेगा कोई जो भी तुझे पूझे को आओ जो भी तुझे पूझे याखी वह लो सचल रही तेरी अब्रे गया तो नहरी को आओ DJBS के रुपास मैं कुछ और चाहता हूँ मा बोलो योगी राज आपको क्या चाहिए तब भैरम ने कन्या से मांस और मदिया मांगी कन्या ने भैरम से कहा जो कुछ वैशनों भन्णारे में होता है अजी मिलेगा भैरम हच करने लगा क्योंकि उसको तो कंण्या की परिक्षा लेनी थी उसके मन की बात मातारानी पहले ही समझ चपी थी क्योँ ही धैरम ने माता को पकड़ना चाहा वो मह माया अंतरधान हो दे धैरम ने योगुजिया से देखा बो दिप्य कंण्या बवन रूप होकर प्रिकूर्ट परवत की और बढ़ रही है दर्शनी दर्वाजा बाण गंगा चरण पादु का आधी स्थानों के होकर आधी कुमारी वाले स्थान पर पहुँश कर गर्व जून इस्था में देवी नौ मैंनों तक पिश्रा में पहुँश कर दोड़ा भईया का पुछा मा उस्था के अंदर जब गई जाकर जब तर्वत का में भईयरो जाता था पहले पर जैखे लग्पूर में रोखा खर गया का भईयरो जब पर लागुर भईयरों में मय उख्रो भयं कर पिर आधी शक्ति हम सर्गन चंडि जब पहरंती को रूठ बनाया है रव घबराया कल पालिक मारी है रव संभारी है रव के संसे आवाजी ये आई है आधी शक्ति है तंजीम आई मुझ पर के रपाकर मेरा दोश्व बनाकर मुझे को बोई वर्दे ये करुणा सर्दे मैं हूँ अक रादी तेरी पुट्ची साजी मेरा दोश में का दे मेरा दोश्व बनादे है रव घबराया तो बोली वे शमाता देरी तूझा के वादर में होगी तेरी पुट्चा तेरी पुट्चा जाए हूँ पीजे बीदे पुट्चा जी जे बंपी सबाध्या मेकसिंग पॉरिंट रूप बास मोबाइल नंबर 78 91-72-02